Good morning students. So today we are going to start our first lesson in English. Its name is The Story of Little Sadako. अब ये स्टोरी में हम पढ़ेंगे क्या है आगे। उससे पहले आप लोगों को इसके objectives. In this chapter we will read a story about Japanese girl name Sadako. हम इस चैप्टर में एक स्टोरी पढ़ेंगे एक जापानीज गर्ल की जिसका जिसका नाम क्या है Sadako. Learn to spell I E and E I words. हम लोग सीखेंगे I E and E I words को सीखना। Learning the use of the simple present and the present continuous tense. हम इस लेसन में और क्या सीखेंगे? Simple present and present continuous tense को भी। And study the F sound of P H and G H in words. हम लोग क्या सीखेंगे? एफ साउंड ऐसे वर्ड्स में जिसमें P H and G H आता तो वो एफ साउंड कैसे करते हैं। Learn some expressions to agree and disagree through dialogues. हम लोग सीखेंगे एग्री करना और डिसएग्री करना किससे? हमारे डायलॉग से। Learn to write a diary entry, diary entry सीखेंगे। अब वार्म अप में सबसे पहले क्या है? Origami is a Japanese art of folding paper to make models. मतलब ओरिगेमी वर्ड क्या है? एक जापानीज, जैसे हम लोग पेपर फोल्डिंग से जो हम टॉयज बनाते हैं वैसे ही उसको जापानीज में क्या बोला जाता है? Origami. This art of creative folding is said to have started in China. और ये आर्ट कहाँ से स्टार्ट हुआ है? चाइना से। Let let us make an an origami dog. और हम लोग क्या सीखेंगे? एक ओरिगेमी डॉग बनाना। तो आप लोग को क्या करना है? एक स्क्वायर पेपर लेना है, उसे हाफ फोल्ड करना है, फिर उसको घुमा कर ऐसा ट्राइंगल रखना है, देन उसके बाद उसके ऐसे ईयर्स बनाने हैं, देन उसके बाद आपको जो ये पॉइंट दिख रहा है उसे बिहाइंड फोल्ड करना है, तो हमारे पास क्या बन जाएगा? डॉग का फेस। ठीक है, अब चलते हैं हमारे रीडिंग पार्ट पर। अब रीडिंग में क्या है? सबसे पहले हम क्या करेंगे? लुकिंग बैक। हम पहले ये पढ़ेंगे। The war in which Japan and the United State of America fought is known as the World War Second. मतलब जो वॉर मतलब होता है लड़ाई, जब लड़ाई हुई थी किसके बीच में? जापान और यूनाइटेड स्टेट में, तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, तो उस वॉर को क्या बोला जाता है? World War Second. Several other countries also fought in World War Second. और बहुत सारी अदर कंट्रीज ने भी वर्ल्ड वॉर सेकेंड में लड़ाई लड़ी थी। Second, a war involving several countries was also fought also fought for 1940 to 1918 before World War Second. It is called World War First. और एक वॉर फिर से हुई थी जहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज इन्वॉल्व थी, वो कब हुई थी? 1941 टू और 1918 की वॉर के पहले, उसे क्या बोला जाता है? World War First. In the war the United State of America dropped bombs on the Japanese city of on the Japanese city of Hiroshima and Nagasaki. It's killed a large number of people. अब क्या हुआ, जब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की जब लड़ाई हुई थी तो उन्होंने क्या किया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने बहुत सारे बॉम्ब फेंके किसके ऊपर? जापानी सिटीज हिरोशिमा और नागासाकी। क्या हुआ, बहुत सारे लोग मर चुके थे। जब अमेरिका ने जापान की सिटीज़ के ऊपर क्या फेंके? बॉम्ब फेंके। मतलब जब लड़ाई हुई थी तो अमेरिका ने क्या किया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने हिरोशिमा एंड नागासाकी जो सिटीज़ है वहाँ पर उन्होंने बॉम्ब फेंके, तो वहाँ पर बहुत सारे लोग उस वजह से मर गए थे।
ठीक है, अब हमारे क्या है वर्ड। अब एटम बॉम्ब, एटम बॉम्ब का क्या है, very dangerous bomb that can kill many peoples. Atom bomb क्या होता है, जैसे हम बॉम्ब्स फोड़ते हैं ना तो वो छोटा सा भी कितनी ज़ोर से आवाज़ करता है, बट एटम बॉम्ब्स ऐसे बहुत बड़े बड़े होते हैं, उससे क्या होता है वो जब गिरता है तो फटता है, उससे बहुत सारे लोग मर जाते हैं। Huge, extremely large in size. Huge का मतलब क्या होता है, बहुत ही बड़ा साइज में। सर्वाइव, सर्वाइव मतलब कंटिन्यू टू लाइफ, मतलब जीने के लिए प्रयत्न करना। Bumps, a swelling on the body. Bumps क्या होते हैं, जैसे कभी आपको लग जाती है तो वो उतना पोर्शन सूज जाता है ना, मतलब स्वेलिंग आ जाती है, तो उसको बोलते हैं bumps. Spot, here small mark और lumps on the person skin. जैसे आप लोगों ने कभी देखा होगा स्पॉट किसको बोलते हैं, जैसे आप लोगों को लगती है तो जो ब्लड होता है उसका एक धब्बा बन जाता है ना, उसको बोलते हैं स्पॉट। जैसे ग्रीन ग्रीन और ऐसे ब्लू कलर का हो जाता है ना वो। नेक्स्ट वर्ड है लूकीमिया। लूकीमिया एक आ, क्या है, डिसीज है, मतलब एक बीमारी है जिसके कारण हमारी डेथ हो जाती है। फुलफिल, डन और अचीव। फुलफिल मतलब किसी भी चीज़ को पूरी करना। अब चलते हैं हमारे रीडिंग पोर्शन पर। Read this story of little Japanese girl named Sadako. An atom bomb was dropped on her city Hiroshima in Japan during World War Second. Read the read on to find out what happens to Sadako. अब हम लोग क्या करेंगे, हम ये स्टोरी पढ़ेंगे एक जापानीज गर्ल के बारे में जिसका नाम है sadako, और वो जहाँ पर रहती थी वहाँ पर क्या हुआ, वो जापान में रहती थी हिरोशिमा में, तो वहाँ पर क्या हुआ, जब वर्ल्ड वॉर हुई तब उसके ही जहाँ पर वो रहती थी वहाँ पर एटम बॉम्ब गिरा। ठीक है, तब हम पढ़ेंगे तो उसके साथ क्या हुआ। In 1945, Japan and the United States of America were fighting against each other in a war. क्या हुआ, जब 1945 में जापान में क्या हुआ, जापान और यूनाइटेड स्टेट दोनों लड़ रहे थे, उन दोनों के बीच में क्या हो रही थी, वॉर यानी लड़ाई हो रही थी। On August 1945, the United State of America dropped an atom bomb on the city of Hiroshima in Japan. और क्या हुआ, 6 अगस्त 1945 को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने एक एटम बॉम्ब, एटम बॉम्ब आपको बताया ना, जो बड़े बम होते हैं जिनसे बहुत सारे लोग मर जाते हैं, उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, बहुत ज़ोर से धमाका होता है और सब दूर आग लग जाती है। तो वहाँ पर हिरोशिमा जापान में वो बॉम्ब फेंका गया। It was a huge bomb that killed thousand of people. और वो बहुत बड़ा बॉम्ब था और उस वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई। Little Sadako Sasaki was only two year old when the bomb was dropped. और क्या हुआ, जब ये बॉम्ब गिरा तब जो sadako है वो सिर्फ दो साल की थी। The bomb fell three kilometres away from her home. और क्या हुआ, वो जो बॉम्ब गिरा था वो जस्ट सिर्फ उसके घर से तीन किलोमीटर दूर गिरा था। Many of our neighbours were killed by the bomb. और उसके नेबर्स मतलब क्या होता है, जो आस पड़ोस के लोग रहते हैं वो बहुत सारे मर गए। Luckily the little Sadako survived. पर क्या हुआ, उसके लक के कारण जो sadako है वो बच गई, और सर्वाइव मतलब उस वो जीने मतलब कि वो वहाँ से बचकर निकल गई।
But in November 1954, when Sadako was 11 year old, a little bump developed on her neck and behind her ear. तो बट क्या हुआ, जब वो 11 साल की हुई 1954 में, तो उसको क्या देखा कि लिटिल बम्प्स मतलब छोटे छोटे ऐसे बम्प्स का मीनिंग आपको बताया, तो उसकी नेक पे और कान के पीछे आने लगे। Purple spots began from her on her legs. और क्या हुआ, इसके पैर पर पर्पल कलर यानी जो डार्क ब्लू कलर के स्पॉट्स होते हैं वो होने लग गए। Doctor found that Sadako had leukaemia. और जैसे डॉक्टर को उसने बताया तो डॉक्टर ने क्या बताया कि इसे एक बीमारी है लुकीमिया के नाम से, a terrible disease that kills people. Many children who were affected by the atom bomb were also found to be suffering from leukemia. और ये देखा गया कि जो भी बच्चे थे जो उस एटम बॉम्ब से इफेक्ट हुए वो सब भी इसी डिसीज से सफ़र कर रहे थे, leukaemia. Leukaemia was given the name of atom bomb diseases. और लुकीमिया और डिसीज़ का नाम किस वजह से दिया, एटम बॉम्ब डिसीज। मतलब लुकीमिया एक एटम बॉम्ब डिसीज है। मतलब वो बीमारी कहाँ होती है, जब कोई सा एटम बॉम्ब मतलब ऐसा बड़े से बॉम्ब जहाँ गिरते हैं तो उस वजह से ये बीमारी होती है। Sadako was admitted to hospital. और क्या हुआ फिर sadako को हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। She had to stay there for many months. और उसको वहाँ बहुत महीनों के लिए रहना पड़ा। Her mother said Sadako, we Japanese believe that cranes can live up thousand year. और उसकी मम्मी जो sadako की मम्मी ने क्या बोला कि अपन जो जापानीज लोग हैं वो लोग क्या बिलीव्स करते हैं, जो क्रेन मतलब <clears throat> आपने देखा होगा जो ऐसी लंबी गर्दन की एक बर्ड होती है जो उसे बोलते हैं क्रेन, तो वो बहुत सालों तक जीती है। And if you fold thousand of origami origami cranes your wish will be fulfilled. और उसकी मम्मी ने क्या बोला, अगर तुम ऐसे ही जो ओरिगेमी मतलब उस पेपर से बहुत सारी क्रेन्स बनाओगे तो क्या होगा, तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाएगी। तो Sadako said it's that true mama. और उसने क्या बोला कि ये क्या आप सच बोल रहे हैं। Her mother replied it is true dear. और उसकी मम्मी ने बोला हाँ ये सच है। I shall bring papers for you tomorrow. और मैं तुम्हारे लिए वो पेपर्स ले आऊँगी कल। From then on Sadako spend all her time on making origami cranes. और फिर जब से ही वो उसके पास पेपर्स आए तब से sadako ने क्या किया, वो बहुत सारे क्रेन्स बनाना स्टार्ट कर दिया उन पेपर से। She said to her cranes, I will write peace on your wings and you will fly all over the world. और वो क्या बोलती है उसकी जो पेपर क्रेन्स है उनसे कि मैं तुम्हारे विंग्स पे पीस लिखूंगी। पीस का मतलब क्या होता है, शांति, और तुम इस पूरे वर्ल्ड में उड़ना। When she had made 644 origami cranes, she became very sick and weak. और जैसे ही उसने 644 origami cranes बना ली तो क्या हुआ, उसकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई, वो बहुत बीमार हो गई और बहुत कमज़ोर हो गई। She could not make any more cranes. और वो अब इससे ज़्यादा क्रेन्स नहीं बना सकती थी। Her friends and family said, dear Sadako, don't worry. उसके फ्रेंड्स और फैमिली ने बोला कि तुम चिंता मत करो, we will make the remaining cranes for you.
हम क्या करेंगे, जो रिमेनिंग क्रेन्स है वो हम खुद बना देंगे। They tried to help her by making the remaining origami cranes but Sadako died in October 1955. She was only 12 year old. और उनके जो फ्रेंड्स और फैमिली थे उन्होंने ट्राई किया और वो बहुत सारे क्रेन्स उन्होंने बना दी। बट क्या हुआ, अक्टूबर 1955 में जब sadako 12 साल की थी उसकी डेथ हो गई। After her death Sadako schoolmates began to make paper cranes. और वो जैसे ही sadako की डेथ हुई उसकी जो स्कूल फ्रेंड्स थे उन्होंने क्या करा, पेपर क्रेन्स बनाना स्टार्ट कर दी। They said we want to remember Sadako forever. और वो क्या चाहते थे कि हम sadako को हमेशा हमेशा के लिए याद करें, इसलिए वो पेपर क्रेन्स बनाते थे। इससे पहले fact fact, Japan is made up of China of 1652 island. Japan क्या है, बना हुआ किससे, चाइना के six hundred six thousand eight hundred fifty two islands को मिला के। There are four main island in Japan, they are Hokkaido, Honshu, Shikoku and Kyushu. मतलब जापान के फोर मेन आइलैंड है, उनके नाम ये है। Honshu is the largest island, it is known as the Japanese main mainland. और ये वाला जो आइलैंड है वो सबसे बड़ा है। The capital of Japan is Tokyo. और कैपिटल जापान की क्या है, टोक्यो। ठीक है, अब उसके बाद वर्ल्ड मॉन्यूमेंट्स। मॉन्यूमेंट्स क्या होते हैं? Building, statue etcetera build in to remember people of a famous person और इवेंट। मॉन्यूमेंट्स किसे बोला जाता है? मतलब जो बड़े बड़े स्टैचूज बनते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, जैसे महात्मा गांधी की मूर्ति है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है, वो क्या है, मॉन्यूमेंट्स है। क्यों? ताकि उन बड़े बड़े लोगों को याद करा जाए। मेमोरी, मेमोरी मतलब यादें। Beloved, love very much. Beloved मतलब जिस पर्सन को आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो। Atomic bombing, the act of dropping atom bombs. Atomic bombing मतलब क्या होता है, बॉम्ब्स को गिराने की प्रोसेस को क्या बोला जाता है, एटॉमिक बॉम्बिंग। अब हम आगे पढ़ते हैं। They wrote letter to the Japanese school childrens and collect money. उन्होंने क्या किया, अदर जापानीज स्कूल्स जो थी वहाँ पर लेटर भेजा और उन्होंने क्या किया, पैसे जमा किया। Let us build a monument in the memory of our beloved Sadako. और उन्होंने क्या डिसाइड किया कि हम एक मॉन्यूमेंट्स बनाए, वो भी किसकी याद में, अपनी जो बिलव्ड sadako थी उसके। And all the childrens who were died directly from the atomic bomb और फ्रॉम इट्स इफेक्ट। और ऐसे बच्चों के लिए जो जो उस एटॉमिक बॉम्ब में डायरेक्टली मरे और उसके बाद उनको उससे जो बीमारी हुई उसके वजह से मरे। Let us call it children's peace monument they said. और इसे क्या बोलेंगे हम, children peace monument. On 5th May 1958, the Japanese Children's Day, a bronze statue of Sadako Sasaki holding a wire crane high above her head was set up in the Hiroshima Peace Memorial Park. This statue remembers us of all the children who died in the Hiroshima atomic bomb. और क्या हुआ, फिफ्थ मई 1958, मतलब जब जापानीज चिल्ड्रंस डे होता है तब एक ब्रॉन्ज मतलब जो तांबा होता है उसका एक स्टैचू बना sadako Sasaki का, वो भी कैसा, उसके हाथ में एक वायर की क्रेन होल्ड करी हुई थी, वो भी उस, उनके अबव हर हेड मतलब उनके हाथ कैसा था, सिर के ऊपर हाइट से। और उसे कहाँ पर लगाया गया? हिरोशिमा पीस मेमोरियल पार्क में। और उस स्टेचू आप क्या याद दिलाता था? जो भी बच्चे हिरोशिमा के एटॉमिक बॉम्बिंग में, यानी मतलब जब बॉम्ब गिरा था हिरोशिमा में तब जो मरे, या उसके बाद उसके इफेक्ट से जो जो मरे उनके लिए, यानी जिनकी डेथ हुई उनके लिए। The following lines are curved on the black marbles slab below the monuments. This is our cry, this is our prayers for building a peace in the world. और वो क्या बोल रहे हैं, उस स्टेचू की लाइंस में एक ब्लैक मार्बल पर क्या लिखा हुआ था कि this is our cry, मतलब ये हमारा दुख की भी बात है, और this is our pray, और ये हमारी आ, क्या बोल सकते हैं, इच्छा भी है कि हमने ये किस लिए बनाया ताकि पूरे वर्ल्ड में पीस रहे। वो ये ऐसा स्टेचू था और ये रही क्रेन, आपको दिख रही है ये उसका और ऊपर क्रेन है। फिर Hiroshima peace memorial park. This These lines are uh, talk of hope and bring future for all the children in the world. Even today, many children from all over the world send handmade papers crane to that place at the foot of the statue. और ये लाइंस इसलिए लिखी गई थी ताकि फ्यूचर में ऐसा कुछ ना हो और उन बच्चों के फ्यूचर के लिए। और आज भी बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पेपर क्रेन्स बनाकर वहाँ पर उस स्टेचू के रखते हैं, और वो भी कहाँ पर, उस स्टेचू के पैरों में। ये हुआ है हमारे लेसन फर्स्ट की रीडिंग कंप्लीट। अब इसका कंप्रिहेंशन और ग्रामर पार्ट हम पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में।